हेलो एवरीवन, स्वागत है आप लोगों का मेरे यूट्यूब चैनल LWD job में। सर्व शिक्षा अभियान के तहत नौ आवासीय कस्तूरबा बालिका विद्यालय से vacancy जारी की गई है। शैक्षिक और गैर शैक्षिक पदों पर अंतिम तिथि जो है वो 16 जनवरी रखी गई है। यदि आप आवेदन करना चाहें तो 16 जनवरी से पहले जो है आप लोगों को आवेदन करना होगा। स्पीड पोस्ट या फिर रजिस्टर पोस्ट के माध्यम से आप लोग यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। कोई भी फीस आपकी नहीं लगेगी, एग्जाम नहीं होगा, बिना परीक्षा के आप यहाँ पर सरकारी शिक्षक बन सकते हैं। बाईस हजार जो है वो सैलरी आप लोगों को मिलने वाली है, साथ में आवास की सुविधा भी आप लोगों को दी जाएगी। योग्यता जो है यहाँ पर बीएड वाले आवेदन कर सकते हैं, साथ में दो वर्षीय प्रारंभिक शिक्षा में अगर आपने डिप्लोमा हासिल किया है शिक्षा में तो भी आप आवेदन कर पाएंगे। vacancy उत्तर प्रदेश की नहीं है, vacancy रांची से आई है। तो बाकी डिटेल इन्फॉर्मेशन जो है नोटिफिकेशन देखेंगे, मेन वेबसाइट चेक करेंगे और कैसे जो है एप्लीकेशन फॉर्म डाउनलोड करना है, कैसे भरना है, सभी जो है इन्फॉर्मेशन आप लोगों को इस वीडियो में मिलने वाली है। अंत तक जो है वो बने रहें ताकि कोई भी मिस्टेक आपसे ना हो। तो चलिए देख लेते हैं। सबसे पहले मेन वेबसाइट पर आएंगे। साहिबगंज से ये जो vacancy आई है, रिक्रूटमेंट में आप लोगों को सबसे ऊपर नजर आएगा व्यू 167 केवी जो है ये पूरी पीडीएफ फाइल है, इसे ओपन करके हम अभी देखने वाले हैं। तो सबसे पहले मैं आप लोगों को सब्जेक्ट दिखा देती हूँ। यहाँ पर सभी राज्यों के कैंडिडेट आवेदन कर पाएंगे। पूर्णकालिक शिक्षिका भाषा हिंदी और इंग्लिश दोनों की vacancy है, दो पदों पर vacancy आई है। गणित में जो है वो चार vacancy है, विज्ञान में तीन vacancy है, सामाजिक विज्ञान में दो vacancy है, लेखापाल और सह कंप्यूटर ऑपरेटर इसमें भी जो है वो दो vacancy है। कुल पदों की संख्या जो है यहाँ पर तेरह है। vacancy कहाँ से आई है तो झारखंड शिक्षा परियोजना साहेबगंज कहाँ है, झारखंड जिले में है, रांची से ये vacancy जारी की गई है। अंतिम date जो है वो आवेदन की रहेगी सोलह जनवरी दो हज़ार चौबीस। अभी देख लेते हैं कि यहाँ पर जो है योग्यता क्या मांगी गई है। तो आप लोगों को यहाँ पर बता दूं कि भाषा शिक्षिका यानी केवल जो है महिला ही जो है आवेदन कर सकती है यहाँ पर, ठीक है। हिंदी और अंग्रेजी दोनों की vacancy है, जिसमें जनरल की एक है और एसटी की एक है। शैक्षणिक योग्यता कहा है कि पूर्णकालिक शिक्षिका एक, दो और तीन पर अंकित जो क्रमांक हैं उसमें कहा गया है कि आवेदन में न्यूनतम पचास प्रतिशत अंक आपके जो है ग्रेजुएशन में होने चाहिए। एससी एसटी कैटेगरी या विकलांग कोटि के अभ्यर्थी हैं उनको पाँच प्रतिशत की छूट दी जाएगी। चयन में अगर आपने पोस्ट ग्रेजुएट की डिग्री हासिल की है तो जो है आप लोगों को उस अधिक अंक मिलेंगे। अब यहाँ पर सिलेक्शन कैसे होगा तो मार्क्स के बेस पर ही होगा, जिसके ज़्यादा मार्क्स बनेंगे उसी को जो है सिलेक्ट किया जाएगा, ठीक है। तो अगर किसी ने यहाँ पर पोस्ट ग्रेजुएशन किया है हिंदी या इंग्लिश में या जिसके लिए भी आप आवेदन करना चाहते हैं तो उनको यहाँ पर अधिक अंक मिलते हैं।
तो यहाँ पर एक दो तीन पर अंकित, यानी यहाँ पर एक दो तीन भाषा गणित विज्ञान के लिए ये चीज यहाँ पर कही है, ठीक है। और चार जो है लिखना भूल गए शायद, क्योंकि सामाजिक विज्ञान भी है इसमें। प्रशिक्षण अर्हता में यहाँ कहा है कि जो भी बीएड धारी है आवेदन कर सकते हैं, या फिर कोई समकक्ष परीक्षा आपने उत्तीर्ण की है। प्रारंभिक शिक्षा में दो वर्षीय डिप्लोमा अगर आपके पास है, शिक्षक प्रशिक्षण परीक्षा में उत्तीर्णता आपने हासिल की है तो भी आप यहाँ पर अप्लाई कर पाएंगे। फिजिकल एजुकेशन टीचर की तो कोई vacancy ही नहीं है, बाकी जो है यहाँ पर अर्हता लिखती है, शायद जो है वो और भी जो है नोटिफिकेशन यहाँ से जारी हो तो फिजिकल एजुकेशन टीचर की vacancy हो सकता है आए। नेक्स्ट जो है विज्ञान के लिए जो है जनरल की दो सीट है, एसटी की एक है, सामाजिक विज्ञान में जनरल की दो सीट है। शिक्षक पात्रता परीक्षा जो है यहाँ पर चाहिए झारखंड सरकार द्वारा कक्षा छह से आठ के लिए आयोजित टेट में उत्तीर्ण होना अनिवार्य होगा। फिजिकल एजुकेशन टीचर के लिए जो है टेट अनिवार्य नहीं है, बट इस नोटिफिकेशन में जो है वो vacancy फिजिकल एजुकेशन टीचर की निकाली ही नहीं गई है, ठीक है। तो शायद जो है वो नेक्स्ट जो है नोटिफिकेशन में आ जाए। बाकी जो सब्जेक्ट हैं हिंदी, इंग्लिश, साइंस, सामाजिक विज्ञान, इसके लिए जो है किसी भी राज्य के कैंडिडेट ने अगर टेट उत्तीर्ण किया है झारखंड सरकार के द्वारा जो आयोजित किया गया है जे टेट, तो यहाँ पर आवेदन कर सकते हैं। और अगर टेट उत्तीर्ण नहीं किया है तो यहाँ पर जो है लेखापाल या सह कंप्यूटर ऑपरेटर के लिए बिल्कुल आवेदन कर पाएंगे। जनरल की एक सीट है, एसटी की एक सीट है। किसी भी मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय से बीकॉम 50% अंकों के साथ आपने हासिल किया है और एक वर्षीय कंप्यूटर कोर्स में पीजीडीसीए, डीसीए या समकक्ष परीक्षा में उत्तीर्णता हासिल की है, हिंदी इंग्लिश में कंप्यूटर टाइपिंग के साथ टैली सॉफ्टवेयर की नॉलेज है तो आवेदन कर सकती हैं। इसके लिए केवल महिला ही जो है वो आवेदन कर पाएंगी, ठीक है। तो अदर स्टेट के ऐसे कैंडिडेट जिन्होंने झारखंड टेट क्लियर किया है, क्योंकि ऐसा होता है कि rajasthan के जो कैंडिडेट हैं कई बार जो है हरियाणा टेट जो है, हरियाणा में जो भी vacancy निकलती है तो वहाँ पर हरियाणा टेट एच टेट ही जो है वो चाहिए होता है। बहुत सारे कैंडिडेट जो है वो एच टेट क्लियर करते हैं, कुछ कैंडिडेट यूपी टेट क्लियर करते हैं, ठीक है, ताकि वहाँ पर जो vacancy निकले तो आवेदन कर सकें। तो यहाँ पर अदर स्टेट के जो कैंडिडेट हैं जिन्होंने जे टेट क्लियर किया हुआ है तो आवेदन कर पाएंगे। फिजिकल एजुकेशन टीचर की अगर vacancy निकलती है यहाँ से तो बिल्कुल आवेदन कर सकते हैं, या फिर लेखापाल या सह कंप्यूटर ऑपरेटर के लिए आप आवेदन कर सकते हैं। बाकी जो है झारखंड टेट जो झारखंड के अभ्यर्थी हैं वो बिल्कुल आवेदन तो करेंगे ही। सैलरी की हम बात कर लेते हैं कि तीन सालों तक तो आप लोग यहाँ पर पंद्रह हजार आठ सौ चालीस रुपये आप लोगों को पर मंथ जो है दिए जाएंगे। उसके बाद जो है आपकी सेवा जैसे ही पूरी होती है हर माह पचास प्रतिशत की वृद्धि आपकी सैलरी में हो जाती है। वार्षिक वेतन वृद्धि जो है वो आपकी ढाई सौ रुपये हर साल आपकी रहेगी, ठीक है।
लेखापाल के लिए जो है अलग है सैलरी, यहाँ पर 9,900 प्रति माह आपका होगा। 20% की वृद्धि जो है प्रक्रियाधीन है। दोबारा से देख लेते हैं, संविदा के आधार पर नियत परिलब्धि रुपए निन्यानवे सौ प्रति माह देय होगी। वर्तमान में मानदेय में 20% की वृद्धि का प्रस्ताव किया जा रहा है। प्रस्ताव के अनुमोदन की स्थिति में ये जो है वो देना ही होगा। तो यहाँ पर जो है लेखापाल के लिए कहा है कि प्रत्येक एक वर्ष के संतोषप्रद कार्य करने के बाद जो है आपकी जो संविदा है, जिसे आप कॉन्ट्रैक्ट बेस पर कह रहे हैं, ये जो है आपकी बढ़ा दी जाएगी। तो इस चीज़ को मैं बहुत सारे वीडियो जब भी बनाती हूँ कस्तूरबा विद्यालय के, आप लोगों को ये बताती रहती हूँ कि यहाँ पर जो vacancy आ रही है ये सबसे पहले संविदा पर ही आती है, परमानेंट नहीं आती है। ठीक है, कहीं पर जो है vacancy में कहा जाता है कि एक वर्ष की सेवा पूर्ण होने के बाद संतोषप्रद अगर सेवा आपकी पूरी हो जाती है तो आपको जो है आपकी जो संविदा है उसको बढ़ा दिया जाता है, नेक्स्ट ईयर नेक्स्ट ईयर ऐसे ये करते चले जाते हैं। ठीक है, कहीं पर जो है जैसे झारखंड में जो vacancy आई है कस्तूरबा विद्यालय की, तो यहाँ पहले जो है आप लोगों को तीन साल तक जो है काम करना होगा, तो सैलरी थोड़ी कम रहती है, उसके बाद सैलरी आपकी बढ़ा दी जाती है। आयु सीमा यहाँ देख लेते हैं, आयु सीमा क्या कही गई है। तो यहाँ पर जो है आयु सीमा न्यूनतम उम्र 21 से लेकर 35 वर्ष रखी गई है। ठीक है, यहाँ पर जो है फीमेल कैंडिडेट किसी भी जो है कैटेगरी की हो, unreserved, EWS, BC one, BC two, तो उनके लिए जो है अधिकतम उम्र 38 है, एससी एसटी फीमेल के लिए 40 है और पीडब्ल्यूबीडी कैंडिडेट के लिए 10 साल है। तो ये जो है झारखंड राज्य के जो कैंडिडेट हैं उनको जो है वो उम्र में छूट दी गई है। बाकी जो है अदर स्टेट के जो कैंडिडेट हैं 21 से लेकर 35 वर्ष यहाँ पर रखी गई है। आवेदन जो है आप लोगों को कैसे करना है तो आप लोगों को बता दूँ कि आवेदन पत्र अभी आपको दिखाया जाएगा, उसके साथ में उसे पूरा भर के और स्वयं पता लिखा हुआ दो लिफाफे भी साथ में लेने हैं। अपने जितने भी शैक्षणिक, प्रशैक्षणिक शिक्षक पात्रता परीक्षा जितने भी प्रमाण पत्र हैं उनकी फोटोकॉपी लेनी है, और अगर जो है आरक्षित वर्ग में आते हैं तो जाति प्रमाण पत्र आपको यहाँ पर लगाना होगा और दिए गए एड्रेस पर भेज देना है। आवेदन पत्र भेजने का पता यहाँ लिखा है, जिला शिक्षा पदाधिकारी, सह जिला कार्यक्रम पदाधिकारी, झारखंड शिक्षा परियोजना, साहेबगंज पुलिस लाइन परिसर, Sahebganj, Jharkhand, pin code eight one six one zero nine. आवेदन का प्रारूप जो है झारखंड शिक्षा परियोजना कार्यालय साहेबगंज के सूचना पट पर देखा जा सकता है। मेन वेबसाइट पर जारी हो जाएगा, वहां पर भी आप देख सकते हैं। नीचे ही दिया गया है आवेदन पत्र का प्रारूप। ठीक है, बहुत ही सिंपल तरीके से जो है ये फॉर्म देते हैं और आपको बिल्कुल भी प्रॉब्लम नहीं आएगी, क्योंकि नॉर्मल सी चीज़ें जो है यहाँ पर लिखना होता है। और आप लोगों को जो है स्पीड पोस्ट या फिर रजिस्टर पोस्ट आप लोगों को कर देनी है दिए गए एड्रेस पर। तो ऐसे ही जो है बहुत सारे राज्यों की vacancy आ ही रही है और ये मौका जो है वो आप लोगों को बिल्कुल नहीं छोड़ना चाहिए, क्योंकि अगर आप जॉबलेस हैं और बाईस हज़ार सैलरी जो है पर मंथ आपको मिल रही है तो बिल्कुल भी जो है वो कम नहीं है। हालांकि अगर आपकी जो है वो अच्छे पद पर जो है नौकरी लग जाती है तब आप इसको छोड़ भी सकते हैं। तो चलिए मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.